तन पर मन का प्रभाव की कहानी। एक बार अचानक एक माँ के दाएँ हाथ को लकवा मार गया। डॉक्टरों ने काफ़ी इलाज किया पर बात नहीं बनी। आखिर उन्हें साइकोलॉजिस्ट के पास ले जाया गया। वह साइकोलॉजिस्ट जिसे उस महिला को सम्मोहित अवस्था में ले गया। फिर उसने उस हाथ से क्या क्या महत्वपूर्ण किया, इस बाबत पूछताछ शुरू की। जल्द ही उस महिला ने रोते हुए बताया कि मैं अपने इसी हाथ से अपने बेटे को एक दिन चोरी करने पर खूब मारा था, लेकिन मुझे उस हादसे का बड़ा पछतावा है, क्योंकि मैंने बाकी क्रोध में आकर अपने मासूम को जानवरों की तरह पीटा था। मेरा तो यह हाथ ही कट जाना चाहिए। अब तो बात खुल गई थी। हाथ को लकवा उस औरत को करके गिल्ट के कारण पकड़ा था। बस उस साइकोलॉजिस्ट ने सम्मोहित मन की उसी अवस्था में महिला को समझाया कि यदि तुम उसे उस वक्त न पीटती तो हो सकता है वह बड़ा होकर बाकी चोर बन जाता। तो उस समय तुमने जो किया ठीक ही किया, उल्टा तुम्हारे इस हाथ ने तो उसका जीवन ही बचाया है। बस महिला की गिल्ट जाती रही और उसके साथ ही कुछ ही दिनों के अंदर उसकी हाथ को मारा लकवा भी चलता बना। तो इस कहानी से सा हमको क्या सीख मिला, इसका सार क्या है इस कहानी का? तो अधिकांश शारीरिक बीमारी के पीछे स्वयं के मानसिक दशा एवं स्वयं की मानसिक अनुभवों का भी कुछ न कुछ हाथ होता ही है। सचेत मनुष्य वह है जो हर आने वाली बीमारी के पीछे की सक्रिय मानसिक फोर्स को भी समझ सके तथा अपनी वर्तमान मानसिकता के आधार पर आगे हो सकने वाली बीमारियों का अंदाज़ा भी लगा सके। तभी तो कहते हैं, अच्छा जीवन गुजारने हेतु जगत को जानने की बजाय स्वयं को जानना बहुत ज़रूरी है।